वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी का अपने चैनल SKM study पर फिर स्वागत। चलिए स्टूडेंट्स, बात क्या करेंगे हम आपको अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे, बताने का भी प्रयास करेंगे। देखिए प्यारे स्टूडेंट्स, अगर आपको एग्जाम में टॉप करना है, अच्छे नंबर लाना है, तो आपको क्या करना होगा कि अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व करना होगा और आप लगातार कंटिन्यू पढ़िए। अगर आप एक दिन छोड़ करके एक दिन पढ़ते हैं तो आप वहाँ पर अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं रख पाएंगे। तो इसलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग कंटिन्यू पढ़ रहे होंगे, जितनी भी वीडियोज़ जा रही हैं उन सब वीडियोज़ को वॉच कर रहे होंगे और अच्छी तरीके से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, आपका क्या होगा, कक्षा बारह विषय भौतिक विज्ञान अति महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न की बात करेंगे। इसमें अति महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों की बात करेंगे जो आपके एग्जाम में आए हुए प्रश्न हैं। ये प्रश्न आपके एग्जाम में सभी प्रश्न आए हुए प्रश्न होंगे और इतने महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे कि एग्जाम में इसकी आने की संभावनाएं नाइन्टी परसेंट तक रहती हैं। तो स्टूडेंट्स, आपको सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना देना चाहते हैं। सूचना क्या है कि आप लोग अब SKM study ऐप आपके लिए ला दिया गया है, वहां पर आपको कोर्स परचेज करके पढ़ सकते हैं। वहां पर आपके लिए 95 प्लस की तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं, कक्षा बारह विषय भौतिक विज्ञान अति महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न की बात करेंगे। तो इसमें अति महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न की बात करेंगे, वहाँ कौन से प्रश्न हैं आंकिक महत्वपूर्ण, चलिए उनके बारे में जानते हैं और उनको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। बिना समय गंवाए हुए आपको पहले प्रश्न की ओर ले चलते हैं और आपको समझाने का प्रयास करेंगे। देखिए जो हमारा पहला प्रश्न है, ये पहला प्रश्न है जो आपके एग्जाम में बहुत बार आ चुका प्रश्न है, ठीक है। तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए देखिए, इस प्रश्न में कहा क्या गया है कि पृथ्वी की सतह के, जो पृथ्वी है, पृथ्वी की सतह मतलब जिस पर हम लोग रहते हैं, ठीक है, पृथ्वी की सतह के किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का जो क्षैतिज घटक होगा, यानी पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का जो क्षैतिज घटक है कितना है, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सेवन वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। कितना है, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सेवन वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। तथा नति कोण कितना है, सिक्सटी डिग्री है। कितना है, सिक्सटी डिग्री है। इस स्थान पर पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी। अगर हम कह देते हैं कि वहाँ पर जो नति कोण बन रहा है सिक्सटी डिग्री बन रहा है, तो वहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इस उस स्थान पर पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, तो तीव्रता को ज्ञात करेंगे और तीव्रता को ज्ञात करेंगे और अच्छी तरीके से आपको समझाने का प्रयास करें। देखिए क्षैतिज घटक एच बराबर three into ten power minus five weber प्रति मीटर स्क्वायर तथा जो थीटा दिया है, थीटा कितना दिया है, सिक्सटी डिग्री दिया है। अब देखिए ऊर्ध्वाधर घटक की बात करेंगे तो ऊर्ध्वाधर घटक में देखिए v बराबर क्या है, एच tan थीटा। क्या है, एच tan थीटा। और यहाँ से अगर इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं तो थीटा का मान सिक्सटी डिग्री है, एच का मान हमने देखिए यहाँ पर निकाला हुआ है। तो इसको आपका सॉल्व करना है तो three into ten power minus five into tan sixty degree weber प्रति मीटर स्क्वायर। अगर इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, देखिए जो टेन सिक्सटी डिग्री का मान होता है अंडर रूट थ्री होता है, तो यहाँ से हो जाएगा three under root three into ten power minus five weber प्रति मीटर स्क्वायर। तो ये ऊर्ध्वाधर घटक हमारा निकल गया। अब हमें क्षैतिज घटक और ऊर्ध्वाधर घटक दोनों मिल गए।
तो अब इसको सॉल्व करने का तरीका बहुत ही आसान हो जाएगा। अब देखिए तीव्रता जो होती है अंडर रूट एच का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर होती है, यानी कि क्षैतिज घटक प्लस ऊर्ध्वाधर घटक का स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर होगा। तो यहाँ से अब अगर इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे पेरेंट देखिए क्या होगा, under root three into ten power minus five का होल स्क्वायर प्लस कोष्टक में three under root three into ten power minus five का होल स्क्वायर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, क्या होगा, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होगा। तो यहाँ से अगर इसको देखने का प्रयास करेंगे तो nine into ten power minus ten plus twenty seven into ten power minus ten weber प्रति मीटर स्क्वायर। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, बी बराबर six into ten power minus five weber प्रति मीटर स्क्वायर। तो ये आपका आंसर हो जाएगा और आपको अच्छी तरीके से सॉल्व भी हो जाएगा। देखिए जो भी चीज़ें हैं हम आपको अच्छी तरीके से बता रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग को पीडीएफ बिल्कुल मत घबराएं, क्योंकि सारी पीडीएफ आपको अब ऐप पर ही मिलेगी, ठीक है। तो चलिए आगे आपको चलते हैं, आगे आपको बताने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। अब देखिए जैसे कि आप लोग बहुत डिमांड करते हैं कि सर हमें आंकिक प्रश्न बताइए, हमें आंकिक प्रश्न बताइए, तो आपके लिए आंकिक प्रश्न लाया गया है, ठीक है। तो आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और कमेंट करना है, ठीक है। और बिना लाइक शेयर कमेंट किए आपको जाना नहीं है। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन क्या दिया है कि किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, यदि किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई बराबर यक्स टी स्क्वायर कितना है, यक्स टी स्क्वायर है, तथा टी बराबर तीन सेकेंड, टी कितना है, टी बराबर तीन सेकेंड पर प्रेरित वैद्युत वाहक बल नाइन वोल्ट है, कितना है, नौ वोल्ट है, तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। हमें क्या ज्ञात करना है, यक्स का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा, ठीक। चलिए अब आपको इसको सॉल्व करके बताते हैं। किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स जो होगा, यानी कुंडली से चुंबकीय फ्लक्स की बात करेंगे तो फाई बराबर क्या होता है, यक्स टी स्क्वायर, क्या होता है, फाई बराबर यक्स टी स्क्वायर या D phi by D T बराबर x, x into two T, ठीक है। देखिए ये टू टी कहाँ से आया, ये टू टी कहाँ से आया कि अगर इसका हम एक, एक बार अवकलन कर देते हैं, अवकलन करने पर क्या होता है कि यक्स इंटू टू टी, यानी कि इस टी स्क्वायर का अगर टी के सापेक्ष हम अवकलन करेंगे तो यक्स हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर करेंगे टू टी हो जाएगा और फिर पुनः टी का करेंगे तो वन हो जाएगा, या ई बराबर क्या हो जाएगा, यक्स इंटू टू टी, यानी कि ई बराबर D phi by D T, ठीक है, कितना हो जाएगा D phi by D T. और यहाँ से तीन सेकेंड, टी बराबर कितना दिया है, तीन सेकेंड दिया है, तो अब यहाँ से निकालने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, नाइन वोल्ट बराबर, यहाँ देखिए ई बराबर कितना है, नाइन वोल्ट है, ठीक है। तो ई का मान दिया है नाइन वोल्ट, ठीक है। यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया है वैद्युत वाहक बल ई बराबर नाइन वोल्ट, और यहाँ से देखिए D Y by D T बराबर ई हमने, ये आपको मालूम होगा, ठीक है। फ्लक्स परिवर्तन की दर को वैद्युत वाहक बल कहते हैं। देखिए यहाँ से ई का मान नाइन वोल्ट, यक्स का मान निकालना है तो और टू और टी का मान दिया है तीन सेकेंड। यहाँ पे सारे मान को रख देंगे, नाइन वोल्ट बराबर x into three into two second, यानी कि यक्स बराबर नाइन अपान सिक्स कितना हो जाएगा, x upon nine upon six या थ्री बाई टू वोल्ट प्रति सेकेंड। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो आपको ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कर लेना है, कहीं घबराना नहीं है, बस आपको सॉल्व करते रहना है और सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, एक प्रत्यावर्ती विभव ई, ठीक है, एक प्रत्यावर्ती विभव ई दिया है जिसमें 240 अंडर रूट साइन 300 पाई टी ये समीकरण दिया है। प्रत्यावर्ती विभव ई का जो समीकरण दिया है कितना दिया है, 240 अंडर रूट टू साइन तीन सौ पाई टी से प्रदर्शित है। इससे क्या है यहाँ प्रदर्शित है। अब देखिए विभव का वर्ग माध्य मूल एवं आवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो विभव का हमें क्या ज्ञात करना है, वर्ग माध्य मूल एवं आवृत्ति ज्ञात करना है। तो यहाँ से अगर अच्छी तरीके से हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे, बताने का भी प्रयास करेंगे, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। देखिए ई बराबर कितना दिया है, 240 अंडर रूट साइन 300 पाई टी, इसको समीकरण नंबर हम एक मान लेते हैं। कोई दिक्कत यहाँ तक तो होनी ही नहीं चाहिए, ये चीज़ें हमने मान लिया। अब आगे देखिए क्या करने का प्रयास करेंगे और आपको क्या चीज़ें हम बताने वाले हैं। बस आप लोग हमारे साथ बने रहें, अगर अच्छी तरीके से बने रहेंगे तो ये क्वेश्चंस आपको आसानी से छू मंतर में ही समझ में आ जाएंगे। तो बस बने रहिए आप और अच्छी तरीके से आपको समझाने का प्रयास करेंगे हम। देखिए तात्कालिक प्रत्यावर्ती विभव ई बराबर E zero sine omega T plus phi समीकरण नंबर दो। जो हमारा तात्कालिक विभव है ई बराबर कितना है, ई बराबर E zero sine omega T plus phi है, ठीक है। अब समीकरण एक व दो की तुलना करने पर, अगर समीकरण एक और दो की तुलना कर दे तो क्या निकल कर आएगा हमारा, देखिए क्या निकल कर आने वाला है, ई जीरो बराबर दो सौ चालीस अंडर रूट टू को बोल्ट, ओमेगा बराबर तीन सौ पाई, क्या आएगा तीन सौ पाई आएगा यहाँ से, ठीक है। ओमेगा का मान हमारे कितना मिला है, तीन सौ पाई मिला है। अब हम तुलना कर रहे हैं मूल समीकरण से, तो ई बराबर ई जीरो हमें मिला दो सौ चालीस अंडर रूट टू, और अगर ओमेगा की बात करते हैं तीन सौ पाई टी आएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए ई आर एम एस की बात करेंगे तो E zero upon under root two होता है। अब यहाँ पे ई जीरो का मान रख देंगे दो सौ चालीस under root two upon under root two, तो यहाँ से under root two under root two cancel हो जाएगा, बचेगा दो सौ चालीस वोल्ट। अब देखिए ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। तो विद्युत वाहक बल का कोणीय वेग ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, तीन सौ पाई, कितना हो जाएगा, तीन सौ पाई हो जाएगा। तो इस तरीके की आपको क्वेश्चंस जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए आगे आपको दिखाते हैं। अगर हमें फ्रिक्वेंसी ज्ञात करना है तो ओमेगा बराबर हमें क्या मालूम होता है, two pi, two pi F मालूम होता है। तो टू पाई एफ से तीन सौ पाई इसको यहाँ बराबर कर देंगे। बराबर किस लिए कर देंगे, पिछले वीडियो में हमने आपको ओमेगा का मान निकाला, ओमेगा का मान कितना था 300 पाई। तो यहाँ से ओमेगा का मान हम टू पाई एफ जानते हैं, तो टू पाई एफ बराबर तीन सौ पाई, कोई दिक्कत कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति एफ होगी 300 पाई बटे 200 पाई हर्ट्स, यानी कि डेढ़ सौ हर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको अच्छी तरीके से जान लेना और समझ लेना है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी वीआईपी प्रश्न है, तो वीआईपी प्रश्नों को आपको जरूर से जरूर सॉल्व करना रहता है, ठीक है। यदि किसी विभव में, यदि किसी विभवमापी में 1.0182 वोल्ट विद्युत वाहक बल के सेल के लिए संतुलन बिंदु कितना है तीन सौ उनतालीस दशमलव चार सेंटीमीटर लंबाई पर प्राप्त होता है, तो विभव मापी की विभव प्रवणता ज्ञात कीजिए। हमें क्या ज्ञात करना है, विभव मापी की विभव प्रवणता ज्ञात करनी है। तो V बराबर कितना हो जाएगा 1.0182 वोल्ट, या L बराबर तीन सौ उनतालीस दशमलव चार सेंटीमीटर, या अगर इसको मीटर में चेंज करेंगे तो दो अंक दशमलव इधर खसक आएगा तो क्या हो जाएगा three point three nine four metre, ठीक है। अब हमें विभव प्रवणता का फार्मूला मालूम है, के बराबर क्या होता है, यहाँ से के बराबर I into R upon L बराबर वी बाई एल, ठीक है। अब देखिए यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो one point zero one eight two volt upon three point three nine four metre. अब यहाँ से अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो पॉइंट थ्री वोल्ट प्रति मीटर होगा, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए आगे आपको बताते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, two into ten power minus ten metre त्रिज्या का, त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर एक electron three into ten power six metre पर सेकंड की एक समान चाल से चक्कर लगा रहा है। क्या कह रहा है कि two into ten power minus ten metre त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर एक electron three into ten power six metre पर सेकंड की एक समान चाल से चक्कर लगा रहा है, तो वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना कीजिए। कहने का मतलब क्या हुआ कि त्रिज्या दिया है, आर बराबर दिया है, कितना दिया है two into ten power minus ten metre दिया है, और जो इलेक्ट्रॉन है उसकी चाल जो दिया है, चाल यानी कि इलेक्ट्रॉन की चाल दिया है three into ten power six metre प्रति सेकेंड, समान चाल से चक्कर लगा रहा है, तो वृत्ताकार मार्ग केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना कीजिए। तो हमें एक फार्मूला मालूम होता है, बी बराबर mu zero Q V upon four pi R square. तो इसका मान रखेंगे mu zero upon four pi का मान कितना होता है टेन पावर माइनस सेवन। और यहाँ से देखिए, यहाँ से अगर सॉल्व करने का प्रयास करेंगे तो हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। देखिए अगर हम आपको समझाएं तो B mu zero upon four pi का मान कितना होता है, हम आपको बताएं कई बार कितना होता है टेन की पावर माइनस सेवन। अब देखिए यहाँ से अगर हम बात करते हैं तो क्यू का मान कितना आएगा one point six into ten power minus nineteen, ठीक है, कूलाम। ये आवेश होता है इलेक्ट्रॉन का। अब देखिए वी का मान कितना दिया है three into ten power six. उसके बाद अब हमें आर स्क्वायर दिया है, आर स्क्वायर दिया है तो आर स्क्वायर यहाँ पे रख देंगे two into ten power minus ten into two into ten power minus ten, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देख लेना है। अब देखिए four point eight into ten power minus twenty, यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी हो जाएगा। कैसे, उन्नीस और सात कितना होता है मेरे प्यारे स्टूडेंट, ट्वेंटी सिक्स होता है। ट्वेंटी सिक्स में अगर छः माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी आएगा। यहाँ से अगर इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो forty eight, four point eight into ten power minus twenty, और नीचे देखिए four into ten power twenty, ten की पावर ट्वेंटी से टेन पावर ट्वेंटी कैंसिल, और अगर इसको हम डिवाइड करते हैं तो वन पॉइंट टू आएगा न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। तो ये आपका आंसर आसानी से समझ में आ गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो आपको इन क्वेश्चंस को पढ़ लेना है और अच्छी तरीके से समझ भी लेना है। चलिए आगे आपको बताते हैं। आगे बताने का जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको आपको बताने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चंस को इस तरीके से पढ़िए कि आपको रटने की जरूरत ना पड़े। फार्मूलों को ज़्यादा से ज़्यादा याद करिए और अपने आप को हमेशा मोटिवेट रखिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और इससे पहले आप लोग को जान लेना है कि जो SKM study का ऐप बनाया गया आप ही के लोगों के लिए, आप ही लोगों के लिए बनाया गया, तो आप लोग वहां पे जा करके ऐप को क्या कर सकते हैं, ऐप में कोर्स को परचेज कर सकते हैं और वहाँ से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। अब देखिए जो अगला हमारा क्वेश्चन है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन है जो कि टेन की पावर माइनस टू वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के चुंबकीय क्षेत्र में, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन है कितने, यानी कि टेन की पावर माइनस टू वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के क्षेत्र, ठीक है। तो यानी क्या कहने का मतलब क्या हुआ कि ये बी का मान दिया है, किसका मान दिया है, बी का मान दिया है। तो और देखिए चुंबकीय क्षेत्र में दस घाते सेवन मीटर, इसका जो वेग है कितना दिया है, दस घाते सेवन मीटर प्रति सेकंड के वेग से पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर चल रहा है। तो कण का विशिष्ट आवेश क्यू बाई एम ज्ञात कीजिए। तो वृत्ताकार मार्ग की जो त्रिज्या होगी क्या होगी मेरे प्यारे students, R is equal to M V upon Q B, ठीक है। क्या होगी, R is equal to M V upon Q B होगी। तो क्यू बाई एम बराबर क्या हो जाएगा, वी अपान आर बी, क्या हो जाएगा, वी अपान आर बी हो जाएगा। यानी कि अगर हम क्यू बाई एम निकालेंगे, क्या निकालेंगे, क्यू बाई एम का मान हमें निकालना है, तो क्यू बाई एम देखिए अगर यहाँ पे क्यू है इधर ले आएंगे तो क्यू, इधर ले आएंगे नीचे ले आएंगे तो एम, क्यू बाई एम ले आएंगे तो, और देखिए यहाँ पे वी को ऊपर ही रखेंगे, आर हमारा नीचे आ जाएगा, आर बी हो जाएगा। यानी कि यहाँ से क्या आ जाएगा, क्यू बाई एम बराबर वी अपान आर बी, उल्टा हो जाएगा। अब देखिए क्यू बाई एम का मान निकालने के लिए हमें क्या क्या चीज़ क्या क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी, सबसे पहले वी की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद आर की और बी की। तो यहाँ से देखिए वी का मान हमें मालूम है, वी का मान कितना दिया है, टेन की पावर सेवन मीटर प्रति सेकंड दिया है। और, और देखिए क्या दिया है, और जो बी का मान दिया है टेन की पावर माइनस टू वेबर, ठीक है, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर दिया है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब यहाँ पे सारे मान को रख देंगे और जो त्रिज्या दिया है पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर दिया है, तो यहाँ से सारे मान को रख देना है, पुट कर देना है, यानी कि अगर यहाँ से हम सारे मान को रखते हैं, अब त्रिज्या को अगर मीटर में बदलेंगे तो point six into ten power minus two हो जाएगा मीटर में, ठीक है। तो ये आर का मान हो जाएगा, आर का मान यहाँ से निकाल लिए हम लोग। अब देखिए टेन की पावर सेवन अपान टेन की power minus two into point six into ten power minus two, यहाँ से क्यू बाई एम का मान अगर निकालते हैं तो टेन की power eleven upon point six क्या हो जाएगा, पॉइंट सिक्स, यानी कि क्यू बाई एम बराबर क्या हो जाएगा, point one six into ten की पावर ट्वेल्व। ये आपका आंसर हो जाएगा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसलिए आपको अच्छी तरीके से इसको पढ़ लेना है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए एग्जाम के दृष्टिकोण से वीआईपी प्रश्न है, तो आपको इसको भी सॉल्व करने की ज़रूरत है। चलिए इस क्वेश्चन, क्वेश्चन को भी देख लेते हैं और आपको इसको समझाने का प्रयास करेंगे। ये क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की लाइमन श्रेणी की प्रथम रेखा की तरंग दैर्ध्य का मान रिडबर्ग नियतांक के पदों में लिखिए। तो जो रिडबर्ग का नियतांक होता है उनके पदों में हमें निकालना है, तो चलिए इसको उसको उसके पदों में निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए जो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की लाइमन श्रेणी के लिए जो होता है one upon lambda equal to R into one upon one का square minus one upon N का स्क्वायर, ठीक है। तो प्रथम रेखा के लिए एन बराबर कितना होता है, टू होता है। तो one upon lambda equal to R into one upon one का स्क्वायर माइनस वन अपान टू का स्क्वायर, यहाँ से एन का मान हम पुट कर देंगे। और आगे देखिए one upon lambda equal to R into four minus one upon four, ठीक है। तो यहाँ से one upon lambda is equal to three R upon four, अतः लैम्डा बराबर कितना हो जाएगा, four upon three into R. ये आपका आंसर हो जाएगा, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साथ साथ आप लोग जान लीजिए कि अब आपकी जो SKM study पर क्लासेस है बिल्कुल चलाई जा रही हैं, कंटिन्यू है, तो वहाँ पे जाकर के आप लोग ज्वाइन होना है। और अगर वीडियो पसंद आते है आप लोग चैनल को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।